बारत में 75 साल के आजादी के बाद इतने सारा समश्यों से उलज रहे हैं हम लोग इस तिती से बारत को अगर निकल कर बाहर जाना है कुछ ये अब तक रूटीन जो 75 साल में चलता आया है उससे उटकर आउट आफ वाक सोंचना चाहिए विशेश एक्यों का मानना है ये मेरा बात नहीं है अगर किया जाए तो भारत सर्वस्रेश्ट देश इस दुनिया का बन सकता है प्रबावशाली बन सकता है प्रबल आर्थिक शक्ति बन सकता है इसमें हमारा प्रयास होना चाहिए एक उच्च गुनुवत्ता वाली बदलाव बारत में चाहिए ये बिल्कुल चाहिए अगर हमारे पास ग्यान नहीं है पुरे दुनिया में जहां ग्यान है वहाँ से प्राप्त करना चाहिए हम लोग चेहना जिसकी जीडीपी हमसे कम थी 1980 तक 81 तक भी उन्होंने कर पाया कर दिकाया उनका एकानमी पहुंच गया 16 त्रिलियन डालर में आज हम 3 त्रिलियन डालर के आज पास में घूम रहे है बड़ा शरम की बात है चेहना में हर चीज हमसे कम है हर चीज की उपलब्दी हमसे कम है लेकिन वो कहां पहुंच गया अज टकर दे रहा है पुरे दुनिया के अग्र देश जो माना जाता है अमेरीका को टकम दे रहा है प्रतियोगिता दे रही है हम कहां रह गए ये महसे बने रहेंगे ऐसे ही रहना चाहिए देश को आज देश के युवाघ को देश के बुद्धी जीवियों और को सोंचना चाहिए मैं एक ऐसे पवित्र जगा बैटके बात कह रहा हूँ जहां से लोकनायक जेप्रकाशन जी के एक आवाज पे पूरी देश में करांती आई थी ताना शाय का खात्मा किये थे रिश्वत कोरी के खिलाफ में लड़ा ही लड़े गए थे ऐसे पवित्र भूमे में आकर कुछ प्रेरना मिलता है इसलिए गुजरात से सारे देश के युवाओं को बुद्धी जीवियों को राजनीती में जो लोग काम सक्री कर रहे हैं उन सारे लोगों से हम प्रार्तना करेंगे कि BJP मुक्त बारत ही देश को आगे ले जाएगा इनके धरम के वाद पे कुछ अन्य के वाद पे देश को थोड़ मरोड के जो कर रहे हैं तोड़ना बहुत आसान होता है जोड़ना बहुत खटिन होता है एक बार थोटा देश एक बार एक विद्वेश एक हेट्रेड पहल गया बहुत मुरा मुश्किल होगा देश को बड़ा नुकसान हो जाएगा हम समबले में फिर काफी समय हमें लगेगा इसलिए इस कत्रा से बचने के लिए हर किसी को आज सुचना चाहिए इनके जो बहकाओ है जूटे वाइदे हैं जूटी बाते हैं और जूटा तरीका है एक शरम करने वाली बात है बारत लोकतंतर का मान्यता रखने वाला के विशेश देश है हमारा कोई पतिष्टा है अंतरराश्य स्तर पर आज कहा जा रहा है कुले आम देश को चलाने वाले सत्ताधारी पार्टी के अध्यक्ष कुद कहते हैं हम सारे पार्टियों का खात्मा करेंगे एक पार्टी, सिर्फ एक पार्टी का तानाशाही लाएंगे कहा तो ऐसा जा रहा है तिरंगा को नहीं उड़ाएगा काश आए जहंडा उड़ाई है का अपने करों पर और वो लोग का कुछ पकड़ने वाला नहीं है ये तो देश के साथ गद्दारी हुआ काश जे द्वज के साथ गद्दारी हुआ वो लोग कुले आम बयान देते जा रहे हैं क्यों केंद्र सरकार चुकपी साथ रही है क्या कारण है इसके पीछे और आज जिस प्रकार के दंगे कराए जा रहे जिस प्रकार के एक सहिष्णु तो हमारे देश में बना हुआ था जिसके प्रतीब हमारा देश का बड़ा मान्यता था जो हमारे राष्ट पिता है महात्मा गांदी जी ने अपने आपको नहीं कहा राष्ट पिता सारे देश ने माना है सर पे लिया है ऐसे राष्ट पिता का अपमान किया जा रहा है कितने गंदे तरीकों से और हम सुब लोग चुपी साधे हुए है ये कहां ले जाएगा देश को कि हम अपने दादा पर दादा का अपमान करेंगे अपने खांदान का अपमान करेंगे ये किसी देश में होता है ऐसा नहीं होना चाहिए ये कहां ले जाएगा भारत को आगे तफता को हम क्या सिखा रहे हैं ऐसे बारत किसको चाहिए और इनके प्रति कोई मतलब कुछ हुआ है इनका कोई काम है इनका कोई योगदान है फलाने सेक्टर में कुछ हुआ है किसमें सुदधार हुआ जी बातों के सिवाए कोई काम नहीं नहीं जब ये विपक्ष में थे गला पाड़ पाड़ के जिन बात कर रहे हैं, दुनिया का बहुत बड़ा इंसुरेंस कमपनी है, सक्षम कमपनी है, सक्रे कमपनी है, करोडों जनता का इस देश का बहुत प्यारा कमपनी है, उसको क्यों काटा जा रहा है, क्यों बेचा जा रहा है, पोर्ट भी बेचते है, एरपोर्ट भी बेचते है, रेल भी बेचने में लगे हुए है आखिर एकिन आरा बचा है बेचो इंडिया इस रोप बेच दो कि भी प्रइवेट कर दो फिर क्या बचेगा देश को एटी वेले वर्दलो कि चाला मंदिर एट उलो नस्टपूड अंदर गिंदी प्रभुत्व आस्टललो विद्यार्थ लकु सरय नेट्टोंटि आहारं दोरका का विद्यार्थ लू दर्ना यस्टूनेट्टोंटि परिस्ति रहित लकु कोनालस नेट्टोंटि ओडलन्नु सकालमलो कोनेनी कारणंगा रहित्यूल आंदोंटोंट परित्ता होंटे मन गवरों मुख्यमेंत्रिगारू नेल विडिची साम जेस्ता होंटे तेलंगान प्रजलू तेलंगानन नून नीत्वंतंगा परिपालिंचंडेंटे आयन देशमंता तिरिगी तानको तानु प्रचारां जेस्कुट्चुनु तेलंगानन नून गथे निमिदी समत्सरालेगा उदरीच्चिननट्टू तेलंगान प्रजलूक्को इवर एरकवेन समस्से लेदू तेलंगान अन्ता बंगारु तेलंगाने पेहिंदी प्रजलंदर उडवा बंगारु तेलंगानों पूर्तिगा बागस्वाम् मैयारू कबस्टि इपुड तेलंगानन नी उद़रीच्चान इनन रोधुल alarmsु इपुड देशानी उद़रीस्थान ननी अणेक रास्टाल थिरूतावनुं। अनेक रकाल तपूल प्रशार और जेस्तावनुड। तेलंगानुलो निर्जोव समस्य परिश्कारम हैंदी तेलंगानुलो दलीतुल मुख्यमंत स्रेयडु तलंगानुलो नि-दलीतुलकु मुटे कराल स्तलमी चाडु तेलंगानलों इरोजु रहितुल आत्मात्यलों लेवु इरक्कंगा तेलंगान पूर्थिक अबुरुद्धी जरुगिंदी देशमंद जर्गलेदु इरोजु देशानके नेने दिक्कु मा कल्लोकुन्ट कुटुममें दिक्कु मेमे आधर्ष्यमु तेलंगान माडले देशानका अधर्षम ने विदंगा इरोजु वु मुख्यमंद्रिगारु अनेका रास्टालों तिर्गी प्रचारां जेस्तावुनरु मा केर अख्वेने टुम्ट अभ्यर्णतम लेवु मुख्यमंद्रिगारु वेतरेक्क अंगा गानी बीजेपी वेतरेक्क अंगा गानी मीर प्रचारां जेस्ते ए रास्ट्रम में लेवु पट्टिच्च्कोडम लेवु उत्तरप्रदेश नायकुलन गल्चारु पंजाब नायकुलन गल्चारु दिल्ली नायकुलन गल्चारु बियार नायकुलन गल्चारु तमिल्नाड केल्लारू, बेंगलूर केल्लारू कानि एवक्का रास्ट्रम, एवक्का प्रतिपक्ष पाट्टी KCR नू सीरियस गा दीसकोड़म लेदू KCR वेवारं जूस्ची नवुकुन्टू नारू KCR वेवारं जूस्ची नवुकुन्टे परल लेदू तेलंगाननु चूसे नवुल परिस्ची नवुल परिस्ची नवुल परिस्ची नवुकुन्टू KCR 120 नितीश कुमार गारू इन माटलु विनलेका लेच्पोतुन्न परिस्थित दुष्टाम। अनेट्ट्वेंट्वेंट्वका ब्रमलो इरोजु केसी यारगारु व्यवरेंज जयस्तावनरु। मुख्यांगा इरोजु मननं दूस्तावननम। नेनु प्रतिपक्षपाटिल अन्नीटिने एक जयस्तावनरु। इद्धरु नायकुल। कलिसी कूर्चोले नेट्टुन्टि परिस्थिति प्रस्थिकान्फेंसलों। निन्ना। अन्दर नायक्यां जयस्तावन। पदिसारलान लेच पोतावन। कूर्चोमनी बतिलाडिना चेई पट्टकोनी ब्रतिलाडिना कुडा निन्न नितिश्कुमर्गार कूर्चले। केसियार मार्टारत्तुना चुषियाने नौकुन्टुन्टुन परिस्थिति पुएंडिन। इदेशम्लों नरिंदर मुणुगारन नेत्रुत्तम लो गत ऐनीदु समत्सरालगा एवी चेये लेदु विदेशालवन उन्ची मांजा वस्त्तुंदी विदेशालवन उन्ची अन्नी दिगुमत चेसकुन्टुन नम अन्नी माण्ट्राड़ गवरवन मुख्यमंत्रिगार की विश्यालवन तेलिसी मांट्राड़ तुन्नरा तेलेकमांट्राड़ तुर आरत्तं कावडों लेदु लेम हम हम कावडवन मुख्या विझ बत्के विश्यालवन उन्ची मांट्राड़ तुन्ची न Yeah